नमस्कार, मैं हूं नवजोत। शाम के पांच बज चुके हैं, वक्त है aaj ka mudda का और aaj ka mudda है रेल बजट। आपकी यात्रा मंगलमय हो, हर ट्रेन के ऊपर लिखा होता है, लेकिन रेल मंत्री ने क्या आपकी यात्रा को मंगलमय किया है या नहीं? पैसा कहां से आएगा प्रभु जी? यही है aaj ka mudda और इसी पर हम करेंगे चर्चा। रेल मंत्री suresh prabhu ने आज संसद में अपना लगातार दूसरा रेल बजट पेश किया। रेल बजट की खासियत यह है कि इस बार न तो किराया बढ़ाया गया है और न ही माल भाड़े में किसी तरह का कोई इजाफा किया गया है। रेल मंत्री ने 2020 तक रेलवे को आदर्श बनाने और एक्सीडेंट के मामले में जीरो करने का लक्ष्य रखा है, लेकिन सवाल यह भी उठ रहा है कि जब रेलवे की कमाई नहीं बढ़ेगी तो ये लक्ष्य कैसे पूरा होगा?
भारतीय रेलवे के प्रभु यानी केंद्रीय रेल मंत्री suresh prabhu का लक्ष्य है कि साल 2020 तक भारतीय रेलवे आदर्श स्तर पर पहुंच जाए और अपने इसी लक्ष्य तक पहुंचने के लिए शायद रेल मंत्री ने इस बार के अपने बजट में आम यात्रियों के लिए ना तो ज्यादा कंजूसी दिखाई और ना ही दरियादिली।
I was pleasantly surprised to find a group of women engaged in cleaning.
आम लोगों के लिए जरूर इस बजट में कुछ राहत की बात है।
The station looked very clean. On seeing me, a lady came and
आम यात्रियों के लिहाज से सबसे बड़ी बात यह है कि रेल मंत्री ने इस बार यात्री किराए में कोई बढ़ोतरी नहीं की। किराया तो नहीं बढ़ाया, लेकिन आम यात्रियों के लिए चार नई ट्रेनों की सौगात देने का ऐलान किया। लंबी दूरी की अंत्योदय एक्सप्रेस यानी अनारक्षित सुपरफास्ट ट्रेन, हमसफर ट्रेनों को चलाने का ऐलान किया गया, जिसमें सिर्फ एसी थ्री की बोगियां होंगी। तेजस ट्रेन की भी घोषणा की है, जो 130 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलेगी। व्यस्त रूट पर यात्री दबाव कम करने के लिए रेल मंत्री ने उदय डबल डेकर सेवा का भी ऐलान किया।
मैं तीन चुनिंदा रेलगाड़ी सेवाओं की घोषणा कर रहा हूं, हमसफर और तेजस और उदय। तेजस भारत में रेलगाड़ी यात्रा के भविष्य को दिखाएगी। 130 किलोमीटर प्रति घंटा और उससे अधिक गति पर चलित ये जवाबदेही और उन्नत ग्राहक संतुष्टि सुनिश्चित की जाएगी।
रेल मंत्री ने अपने बजट में स्टेशनों पर सुविधाएं बढ़ाने पर भी खास ध्यान दिया, जिसके तहत रेलवे ने 400 स्टेशनों को निजी भागीदारी से विकसित करने का फैसला किया। साथ ही 311 स्टेशनों पर सीसीटीवी लगाने का लक्ष्य है। रेल मंत्री ने महिलाओं को टिकटों में 33% आरक्षण और शिशु आहार योजना शुरू करने का भी ऐलान किया।
जननी सेवा, हम शिशुओं के साथ यात्रा करने वाली महिलाओं की कठिनाइयों को कम करना चाहते हैं। गाड़ियों में बच्चों के लिए खान पान के पदार्थ उपलब्ध कराए जाएंगे। इसके अलावा स्टेशनों पर शिशु आहार, गर्म दूध और गर्म पानी उपलब्ध कराया जाएगा।
मुंबई को लोकल के मामले में कुछ खास नहीं मिला, लेकिन चर्च गेट, विरार और सीएसटी और पनवेल के बीच एलिवेटेड कॉरिडोर की सौगात जरूर मिली। रेल मंत्री ने दावा किया कि पिछले साल रेलवे में हादसों की संख्या कम हुई है, लेकिन अभी लक्ष्य हासिल नहीं हुआ। रेल मंत्री ने इसके लिए जापान, कोरिया और दूसरे देशों के रेलवे रिसर्च इंस्टीट्यूट से साझेदारी की। साथ ही बिना चौकीदार की क्रॉसिंग को 3 से 4 साल में खत्म करने का लक्ष्य रखा गया।
वर्ष 2015-16 में हमने 350 चौकीदार वाले लेवल क्रॉसिंग बंद किए हैं और 1000 बिना चौकीदार वाले लेवल क्रॉसिंग समाप्त किए हैं। वर्तमान वर्ष में 820 red over bridge, road under bridge को पूरा किया गया है और 1350 पर कार्य प्रगति पर है।
2020 तक के लक्ष्य के लिए फंड कैसे जुटाया जाएगा, रेल मंत्री ने अपने बजट में ये भी बताने की कोशिश की। रेल मंत्री ने इस साल रेलवे में एक दशमलव दो एक लाख करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य रखा, जिसमें से चालीस हजार करोड़ केंद्रीय बजट से मिलेगा। रेलवे ने अलग अलग माध्यमों से 18,580 करोड़ रुपए जुटाने का भी लक्ष्य रखा, जिसमें एलआईसी ने भी रेलवे में निवेश करने पर सहमति जताई। प्रधानमंत्री मोदी ने रेल बजट को बेहतरीन करार दिया।
एक विचारशील बजट प्रस्तुत करने के लिए मैं रेल मंत्री suresh prabhu को बहुत बहुत बधाई देता हूं। यह रेल बजट देश की अर्थव्यवस्था में दूरगामी सकारात्मक योगदान करेगा।
एक तरफ जहां प्रधानमंत्री इस बजट को आशावादी करार दे रहे हैं, वहीं विपक्ष इस बजट को नई बोतल में पुरानी शराब बता रहा है। विपक्ष का आरोप है कि रेल मंत्री ने धन जुटाने से लेकर सुरक्षा पर ध्यान नहीं दिया।
हमें तो पिछले साल की तरह घिसा पिटा बजट लग रहा है, उसमें कोई नई चीज़ नहीं। कोई भी क्रांतिकारी या रिफॉर्मेटिव जैसी बात चल रही थी कि वो आउट ऑफ बॉक्स सोच के लाएंगे, वो भी इसमें कहीं नहीं दिखाई देता।
विपक्ष के आरोपों पर सरकार की तरफ से सफाई भी आई, लेकिन ये देखना दिलचस्प होगा कि सुविधाओं की बरसात यात्रियों तक कब तक पहुंच पाती है। Bureau report, ibn7।
और रेल बजट पर चर्चा लगातार जारी है और इस घंटे चर्चा में हमारे साथ जुड़ रहे हैं खास मेहमान, परिचय करा देती हूं। दिल्ली से BJP प्रवक्ता संबित पात्रा हमारे साथ हैं। मुंबई से कुछ ही क्षणों में हमारे साथ जुड़ेंगे congress के प्रवक्ता संजय निरुपम। स्टूडियो में दो खास मेहमान हैं, परिचय करा देती हूँ। रेलवे विशेषज्ञ संजीव शिवेश जी हमारे साथ हैं और रेलवे बोर्ड के पूर्व सदस्य वी के अग्निहोत्री जी हमारे साथ हैं। अब क्योंकि रेल बजट पर हम चर्चा कर रहे हैं और हमारे पास वक्त कम है क्योंकि 20 मिनट की ये चर्चा है, संबित सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी, बहुत शॉर्ट एंड क्रिस्प। अगर विपक्ष ये कह रहा है कि ये आ, नई बोतल में पुरानी शराब है तो इसमें गलत क्या है, क्योंकि पीपीपी मॉडल की आपने बात की, लालू ने पहले शुरू कर चुके हैं, 182 की बात की, 182 हेल्पलाइन शुरू की जाएगी, वो तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। इसके अलावा मोटी बात यह कि जब 2008 और 9 में सिक्स्थ पे कमीशन लागू हुआ था उस वक्त बत्तीस दशमलव पांच फीसदी भार पड़ा था, लेकिन अब आप ये कह रहे हैं कि इस सेवन्थ पे कमीशन में भार बहुत कम पड़ेगा, ग्यारह दशमलव छह। तो इसका अर्थ समझाने में रे, रेल मंत्री नाकाम रहे, जरा अगर आप हमें समझा सके तो।
देखिए, अगर मोटे तौर से पूरे बजट को देखा जाए तो मैं सुबह भी मैं कह रहा था कि जो congress और यूपीए का बजट रहा था वो बैंडेड टेक्निक था कि बहुत खराब हालत थी, उसमें आप बैंडेड लगा दीजिए, सिम्टम्स को आप ट्रीटमेंट करिए केवल सिम्टोमेटिकली, एक मेडिसिन दे दीजिए और सिम्टोमेटिकली ट्रीटमेंट करिए। अमूमन यूपीए के समय जो बजट होता था उसमें एक दिन का बड़ा बिग बैंग होता था, बहुत डिस्कशन पॉइंट्स होते थे, बड़े सारे ट्रेन घोषित किए जाते थे, मगर अंततः होता क्या था, 1975 से घोषित किए हुए ट्रेन है अभी तक वो पूरे नहीं हुए हैं, 40-40 वर्षों तक वो पूरे नहीं हुए हैं।
हम्म। हम्म।
मगर इस बजट में क्या हुआ है, इस बजट में आप देखिए कंसोलिडेटिव बजट है, जो है उसको कैसे दुरुस्त करना है, उसको कैसे और स्वस्थ बनाए रखना है और उसको आगे बढ़ाना है।
हम्म।
अब देखिए, तीन मोटे चैलेंजेस हैं इंडियन रेलवेज के सामने वर्तमान काल में।
हम्म।
नंबर वन, अच्छा सर्विस प्रदान करना, चाहे वो ट्रेन के अंदर हो या स्टेशन में हो।
हम्म। हम्म।
नंबर टू, कंपटीशन को फेस करना, चाहे लो एयरफेयर से हो चाहे रोड के साथ कंपटीशन हो। नंबर थ्री, विश्व में जो कमोडिटीज प्राइस, इकोनॉमी डाउन आने के कारण कमोडिटीज प्राइस डाउन आई है, फ्रीट में डाउन आया है, आपका फ्रीट का इनकम कम हुआ है, कोल और आयरन ओर कैसे फेस करे।
जी। जी।
तो स्वाभाविक रूप से इस सरकार के जो बजट ने, ये एक it is not a Saridon budget कि केवल हेडेक के लिए गोली दे दी और बैठ गए।
हम्म। जी।
ये कंसोलिडेट करने का और किस प्रकार से रेवेन्यू जनरेशन का और जो सिस्टम है उसको दुरुस्त करने का इसका बजट है।
हाँ। पर रोड मैप तो कोई नहीं है ना, रोड मैप है कोई संबित? उसका रोड मैप तो कहीं नहीं बताया गया।
देखिए, आप, आपने जो अभी बजट का आ, वो हेडिंग रखा है कि आखिर पैसे कहां से आएंगे, ये पैसे है नहीं हमारे पास, यही आप रोड मैप कह रही हैं। तो मैं मोटा मोटी ताकि जनता समझ सके मैं बताता, बता देता हूं कि कहां कहां से पैसे आएंगे और क्या क्या सोर्सेज है। नंबर वन, बजटरी सोर्सेज है। आप देखिए, यूपीए के समय जो बजट अलॉटमेंट होता था वो लगभग पंद्रह से बीस हजार करोड़ का होता था। जब अब बजट अलॉटमेंट हुआ था पिछली बार का चालीस हजार करोड़ रुपए इस सरकार ने दिया था। मुझे लगता है थोड़ा सा इस बार बढ़ सकता है, मैं अभी से इसको प्रियम्प्ट नहीं कर सकता हूं, मगर थोड़ी सी जो डेफिसिट की बात हो रही है वो हो सकता है थोड़ा सा बढ़े।
जी। हम्म।
दूसरी बात है, इंटरनल रिसोर्सेज को मोबिलाइज किया, लगभग सत्रह हजार सात सौ नब्बे करोड़ पिछली बार, वो अठारह परसेंट बैठता है। एक्सटर्नल बजटरी रिसोर्सेज से चालीस परसेंट आ रहा है। मार्केट देखिए, अभी मैं सीआईआई के जो एक्सपर्ट है उनको भी सुन रहा था, most of the items which have been announced by the railway minister today are bankable. वो बैंकेबल है, बैंक लोन भी देगी।
हम्म। हम्म।
एलआईसी के विषय में आपने अभी बताया कि पिछली बार से बड़े रूप में एलआईसी से पैसा लेना और वो भी बहुत ही सुविधाजनक तरीके से, यह भी हमने देखा है।
लेकिन संबित, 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 ये सब सब कुछ सत्ता पर ही है, अगर देखा जाए तो ग्राउंड पर क्या कुछ हो रहा है ये भी तो बताएं।
जी देखिए, ग्राउंड पर तो आप जनता से पूछेंगी तो वो बता देंगी। सबसे बड़ी बात है, ग्राउंड पे जनता दो तीन मोटी मोटी चीजों से वाकिफ है और मतलब रखती है। नंबर वन, हमारा किराया बढ़ा या नहीं बढ़ा, वो किराया नहीं बढ़ा, मतलब ये गरीबों की सरकार है।
हम्म। ठीक है। हाँ।
दूसरा, सफाई बढ़ी या नहीं बढ़ी, सफाई बढ़ रही है और सफाई के लिए जिस प्रकार से टॉयलेट, पानी इत्यादि का बंदोबस्त किया गया है वो अपने आप में बहुत अच्छा है।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तीसरी बात, जनता कहती है जो सर्विस है, ट्रेन टाइमिंग पे आती है कि नहीं, पंक्चुअल है कि नहीं। पंक्चुअलिटी में मेरे पास रिपोर्ट है, पिछले बार तैंतीस परसेंट पंक्चुअलिटी में इजाफा हुआ है जो पंक्चुअल रहता था।
हम्म।
तो मोटे मोटे इन तीन चार बिंदुओं से जनता का मतलब है, जनता के मतलब के सारे विषय इस बजट में है।
ठीक है जी, ठीक है।
संजय निरुपम जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। अगर फायदे और नुकसान की बात की जाए तो रेलवे में ये कहा जाता है कि अगर सौ रुपया कमाना है उसके लिए रेलवे जो है वो बानवे से नब्बे से बानवे रुपए खर्च करती है, यानी सिर्फ आठ पैसे का ही फायदा होता है। कहीं कहीं ये भी थ्योरीज दी जाती कि नहीं एक सौ नौ रुपए खर्च किए जाते, रेलवे घाटे में चल रहा है। यहाँ पर इस बजट के बाद जितनी उम्मीदें जगाई गई, जिस तरीके से आपने संबित को भी सुना, उससे लगता है कहीं कि रेलवे वाकई मुनाफे में आएगी और काफी सपने जो दिखाए गए हैं लोगों को, वाकई जो रेल है जिस तरीके से हम कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय रेलवे का मुकाबला करेगी, ये होगा।
देखिए, सबसे पहले जो ऑपरेटिंग रेशियो की बात हो रही है, उस रेशियो के संदर्भ में गलत जानकारी यहां प्रस्तुत की गई है। पिछले जो चालू फाइनेंशियल ईयर है, इसके पहले हाफ में जो ऑपरेटिव रेशियो था वो 97.8% था, मतलब लगभग 98% था। हाँ, इसको 91% या 88% तक लाने का एक लक्ष्य हमारे रेल मंत्री ने घोषित किया है। अब जिस रेल मंत्री रेल मंत्री के देखरेख में रेल विभाग अपना भाड़ा की कमाई खो रहा है, पैसेंजर टिकट की कमाई खो रहा है, चाहे तो मैं फिगर पढ़ के सुना देता हूं आपको। जिस रेल मंत्री के रहते जो प्लानिंग कमीशन के रिकमेंडेशन है उसके हिसाब से तीस हजार करोड़ के नए खर्चे आने वाले हैं, वो कैसे ऑपरेटिव रेशियो बढ़ा सकता है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। इसलिए संवित इससे पहले भी किसी चैनल पे बोल रहा था, यहां पर भी जो बोलने की कोशिश कर रहे हैं वो सरासर छलावा है, कहीं ना कहीं दिग्भ्रमित करने वाली बात है।
पर वो तो आपके बजट को सैराडॉन बजट कहते हैं, वो कहते हैं कि उनका बजट सैराडॉन बजट नहीं है, आपका बजट जो था वो सैराडॉन बजट रहा अभी तक का।
दूसरी बड़ी बात यह है कि आज रेल मंत्री ने जो घोषणाएं की हैं उसमें कुछ नया नहीं है। ये पिछले दो तीन सरकार, पिछले सरकारों की जो घोषणाएं थी, योजनाएं थी, उनको उन्होंने रिपीट कर दिया है।
संजय जी, संजय जी मेरी आवाज आप तक आ रही? संजय जी, संजय जी,
उसका एक उदाहरण देता हूं, एलिवेटेड कॉरिडोर जो मुंबई में बनना है, एलिवेटेड कॉरिडोर की योजना या उसको कंसीव किया था हमारी सरकार ने, और उसके बाद उसकी पूरी, आप कुछ बोल रही हैं?
संजय जी, लेकिन आप ही के बजट को वो सैराडॉन बजट कह रहे हैं। संजय जी, मैं ये कह रही थी कि आप इनके बजट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन संबित तो ये कह रहे हैं कि अभी तक जितने भी बजट आए मनमोहन सरकार के वो एक सैराडॉन बजट थे।
हैं? <laughs> ऐसा है, संबित को मैं याद दिलाना चाहूंगा कि आज भी suresh prabhu जी ने कहा है कि एक सौ उनतालीस पिछली घोषणाओं को पूरा करने का काम हमने शुरू कर दिया है। चाहे तो मैं उनकी लाइन पढ़ के सुना देता हूं, पूरा नहीं हुआ है। तो ये नहीं कह सकते कि पिछली घोषणाएं सारी पूरी हो गई, पिछली जो सारी घोषणाएं थी या जो ट्रेन शुरू करना या ब्रॉड गेज या, या ट्रैक बढ़ाने की जो बात है सब पूरी हो गई, ऐसा कुछ नहीं है।
संबित लौटती हूँ, बस बात रख लें संजय जी।
सिर्फ बड़ी बड़ी बातें हैं कि फला फला ईयर तक हम जितने भी आपके वो है रेलवे सिग्नल्स हैं, जो क्रॉसिंग्स हैं, उसको हम, मानव रहित कर देंगे। इस तरह की, इस तरह की घोषणाएं इससे पहले भी रेल मंत्रियों ने की है और उसी प्रकार की घोषणा ये रेल मंत्री भी कर रहे हैं।
हम्म हम्म संबित, संबित।
मुझे नहीं लगता कि ये रेल मंत्री बहुत कुछ अचीव कर पाएंगे। जहां तक भाड़े की बात है तो पूरे साल आपने भाड़ा बढ़ाया है, चाहे यात्री का भाड़ा हो या फिर सामान ढुलाई का भाड़ा हो, या आपका पैसे, ये ये प्लेटफॉर्म टिकट का जो किराया है वो,
मैं इसका उत्तर देता हूं। अब अगर हो गया हो तो मैं आ जाऊं।
संबित जवाब दे, पूरा साल भाड़ा
या फिर जो बच्चों के लिए
मैं
बढ़ाते रहे, रेल
हाफ टिकट उसको आपने
कैसे जवाब दूं? ये
बजट के दिन
डबल किया, कैंसिलेशन
बंद होंगे तभी तो इनकी ट्रेन
आपने इस पर पॉइंट
के अगेंस्ट जो रिफंड
बंद होगी तभी तो मैं
रखा ही नहीं।
होता था उसको आपने बढ़ा दिया।
बोलूंगा।
संबित
तो बढ़ाने को बचा था क्या जो इस रेल बजट में आप बढ़ाते?
जी जी संजय जी,
देखिए मैं जवाब
तो
संजय जी,
तभी दूंगा
ये अच्छा हुआ
संजय जी
जब इनका ट्रेन
नहीं बढ़ाया आपने,
संबित
स्टेशन पे
क्योंकि
से जवाब ले लेते हैं।
रुकेगा।
इसके बाद भी बढ़ाते तो फिर आप मुंह दिखाने के लायक नहीं रह सकते थे, क्योंकि ऑलरेडी
बिल्कुल जनता जनता की बात आप
रोकिए, ब्रेक
रेल
कर रहे हैं, लोगों के हित की
मारिए, ब्रेक।
यात्रियों के लिए
अरे संजय
बात कर रहे हैं, भाड़े की।
रेल सफर करना
मैं
जी ट्रेन को
दूभर हो
इसका जवाब
ब्रेक मारिए,
गया।
संबित पात्रा से ले
ब्रेक मारिए,
अब इतना
लूं जरा।
ट्रेन एक्सीडेंट हो जाएगा।
ट्रैक लंबा हो गया
संबित पात्रा, संबित पात्रा,
आपके।
अरे संजय, संजय जी थोड़ा ट्रेन को, ट्रेन
हेलो,
संजय जी बस लौटती हूँ,
पे ब्रेक भी तो मारिए, हमको बोलने दीजिए। यस हाँ देखिए, हाँ देखिए, जहां तक बजट में कितना हमने
जवाब ले लेते हैं संबित का।
नहीं मुझे सुनाई नहीं पड़ रहा है पात्रा जी,
अचीव किया पिछले बजट में क्या, जी जी कोई नहीं, कोई नहीं, तो पिछले बजट में कितना घोषणा किया था रेल मंत्री ने और कितना अचीव किया। 103 budget announcements have been implemented. मैं आपको अधिकृत कागज दिखाता हूं, 103 बजट, आज उन्होंने अनाउंसमेंट भी किया, 103 अनाउंसमेंट जो हुए थे वो हो चुके हैं पूरे। दूसरी एक बड़ी बात मैं बता दूं, आ, जो कि रेल मंत्री ने आज शेयर भी किया, कि सबसे बड़ा चेंज यूपीए सरकार और इस सरकार की बजट में क्या रहा है। Time period for project commencement since inclusion in budget compressed to 6 months from 2 years earlier. पहले जब यूपीए की सरकार बजट अनाउंसमेंट करती थी और कोई प्रोजेक्ट आरंभ करती थी तो उसे 2 वर्ष लगते थे प्रोजेक्ट आरंभ करने में। इस सरकार ने उसे कॉम्प्रेस करके अच्छे ट्रांसपेरेंसी के कारण, त्वरितता के कारण 6 महीने में लाके खड़ा कर दिया है कि 6 महीने के अंदर आज अनाउंस किया है तो कल कर देंगे।
हम्म जी
और तीसरी बात मैं फिर से आंकड़े दिखा, देखिए ऑपरेटिंग रेशियो के बारे में बहुत कुछ कहा गया।
हम्म
ऑपरेटिंग रेशियो वो होता है कि आप 1 रुपया कमाने के लिए कितना पैसे खर्च करते हैं।
अब मैं लौटती हूँ सर के पास।
आप देखिए आंकड़े बताता हूं, 2013-14 में ऑपरेटिंग रेशियो था 93.6%।
हाँ
2014-15 में बजट टारगेट कितना था? 92.5 परसेंटेज। एक्चुअल कितना हुआ? 91.3 परसेंटेज।
जी।
आप बताइए 91.3 परसेंटेज कंपेयर टू 93.6 परसेंटेज कौन सा अच्छा है?
ठीक है,
स्वाभाविक रूप से 91.3 परसेंटेज अच्छा है।
हाँ संजीव जी, संजीव जी बीच में बताएं, संजीव जी बताइए।
मैं जरा जवाब देना चाहूंगा।
मैं मैं संजय जी लौटती हूँ, बस एक एक्सपर्ट का भी एक पॉइंट रख लें संजीव जी।
जी <clears throat> देखिए, जहां तक ऑपरेटिंग रेशियो 91% की बात की जा रही है वो मेरे हिसाब से गलत है, क्योंकि मैंने जनवरी तक के सारे फिगर्स को, रेलवे के फिगर्स को स्टडी किया और उसको एक्सट्रापोलेट करके मेरी अपनी जो कैलकुलेशन है वो ये कहती है कि 96 से 97% के आसपास के बीच में होनी चाहिए, क्योंकि इस साल क्या हुआ है कि रेलवे की कमाई वो कम हो, जितना जितना होना चाहिए था उससे कम रही।
हाँ
तो इन लोगों ने जो पिछले साल के बजट में कहा था कि 1,21,000 करोड़ मालगाड़ी से जो कमाई होगी वो होगी, वो 1,05,000 पे पहुंचेगा और उसी तरह से पैसेंजर रेवेन्यू वो भी कम होगा।
हम्म हम्म
तो कुल मिलाकर करीब 17,000 करोड़ रेवेन्यू कम होगा और 7,000 करोड़ एक्सपेंडिचर कम होगा, लेकिन कुल मिला तो जो जो मार्जिन बनना था वो भी कम हो गया, 10,000 करोड़ मार्जिन कम हो रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो इसका अर्थ यह है कि ऑपरेटिंग रेशियो रेलवे का बढ़ रहा है।
हम्म यानी फिगर से आप सहमत नहीं है संबित पात्रा जो कह रहे हैं।
मैं सहमत नहीं हूं।
संजय निरुपम, संजय जी
देखिए, मैं इनकी लाइन पढ़ के, इनके भाषण की एक लाइन क्या है कि action has been initiated and 139 budget announcement of last year. Action initiate कर देना मतलब अनाउंसमेंट पूरे हो गए। संबित पात्रा कौन सी दुनिया में जी रहे हैं आप लोग? एक्शन तो हर रेल मंत्री अनाउंसमेंट को लागू करने के लिए शुरू करता है, लेकिन वो घोषणाएं पूरी कब होती है ये ज्यादा महत्वपूर्ण है।
मैं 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 आंकड़ों की दुनिया में नहीं, मैं सच्चाई की दुनिया में जी रहा हूं। मैं पढ़ के सुना देता हूं,
तो कृपया करके suresh prabhu को अनावश्यक रूप से क्रेडिट मत दीजिए कि एक सौ उनतालीस घोषणाएं जो थी पिछले साल की वो पूरी हो गई, कंप्लीट हो गई। जैसे ऑपरेटिंग रेशियो के ऊपर कोई फर्जी आंकड़ा ले, एक पर सुन लो, ऑपरेटिंग रेशियो के ऊपर कोई फर्जी आंकड़ा लेकर के संबित पात्रा मुझे चुप कराने की कोशिश कर रहे हैं। और अभी एक विशेषज्ञ ने अपनी सही ढंग से जानकारी दी जिसमें मेरी, मुझे, मुझे उन्होंने एक तरह से कंफर्म किया मेरी बातों को, बिल्कुल उसी तरह से बोल रहा हूं, suresh prabhu ने बतौर रेल मंत्री कोई चमत्कारी काम नहीं किया। आप कह रहे हैं ट्रैक बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है,
जी संबित, कोई चमत्कारी काम नहीं हुआ,
मैं बताता हूं, ये
मुंबई में प्लेटफॉर्म की
आपके आंकड़ों को झुठला रहे हमारे
शांत हो जाए तो मैं बताता हूं।
हाइट बढ़ाने और प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच जो गैप होता है
एक्सपर्ट भी, संजय निरुपम भी।
हो गया।
उसको कम करने का एक प्रोजेक्ट हमने बनाया था, काम भी हो रहा था। इनके आने के बाद वो काम रुक गया और नतीजा ये हुआ कि पहली बार दिख रहा है कि मुंबई में
नवजोत, ये चुप होंगे या फिर ये चुप नहीं होंगे?
संबित लौट रहे हो आपके पास।
कोई मां, कोई बेटा, कोई बुजुर्ग ट्रेन
संबित, संजय
तो कैसे बोलूं, ये
पकड़ते
जी, संजय जी रोकूँगी
इनका
समय उस
आपको, संबित को
ट्रेन तो रुक ही नहीं रहा है,
गैप में गिर के मर जा रहा है।
बात रखने दीजिए, मेरे को अग्निहोत्री जी के पास भी
और हाल के दिनों में
इनका
जाना है।
मुंबई में ऐसी दो तीन घटनाएँ घटी हैं।
ट्रेन तो रुक ही नहीं रहा है, ये किस प्रकार
संबित
तो जिस
से ये
बोलिए, संबित बोलिए।
सेफ्टी और सुरक्षा की बात श्रीमान suresh prabhu करते हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि जब
ना ना कैसे ऐसे कैसे बोलूं, आप इनको रोकिए तो सही पहले।
संजय निरुपम जी
मुंबई की लोकल ट्रेनों का जीवन सुरक्षित नहीं है, जब मुंबई में लोकल ट्रेन दुर्घटना से मुक्त
ठीक है,
ऐसे लोगों को बुलाते क्यों हैं जिनको थोड़ी
नहीं हो पाए हैं, तो
संजय जी,
भद्रता नहीं होती है?
पूरे देश में रेलवे दुर्घटना से मुक्त हो जाएगी 2020 तक।
संबित सारे गेस्ट इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, वो बाहर दूर बैठे हैं, हो सकता है मेरी आवाज उन तक ना
ना ऐसे
यह कहना
पहुंच रही हो।
लोगों को मत बुलाया करिए ना,
कुछ नहीं,
नहीं
जो जिनको सुनाई
सिर्फ एक कोरा आश्वासन है।
संबित, सब इंपॉर्टेंट है
नहीं देता है बोलने के
तो
मेरे लिए।
बावजूद भी, जिनको
ऐसे कोरा आश्वासन देना
संजय जी,
थोड़ी सिविलिटी नहीं होती है
श्रीमान सुरेश प्रभु
संजय जी,
उनको मत बुलाया करिए।
बंद करें और संबित पात्रा भी फर्जी तरीके से उनका समर्थन करना बंद करें।
संजय निरुपम जी, रुकिए रुकिए जी जी संबित, संबित बोलिए।
देखिए, मैं आपसे एक निवेदन करता हूं, जब एकेडमिक डिस्कशन में बैठे तो संजय निरुपम जैसे इस प्रकार के एक्सपर्ट्स को मत बुलाया करिए। ये एक्सपर्ट्स विदाउट नॉलेज कहलाते हैं, जैसे कि राहुल गांधी हैं। ये देखिए, मैं जो डॉक्यूमेंट पकड़ा हुआ हूं ये इंडियन रेलवेज का अधिकृत डॉक्यूमेंट है। मैं चैलेंज करता हूं, आपके एक्सपर्ट हो या राहुल गांधी हो, केस कर दे इसके ऊपर। ये जो आंकड़े लिखे हुए हैं इस पे, अगर झूठ लिखे हुए हैं जाके आप
अच्छा, ऑपरेटिंग रेशियो पे कौन सा नॉलेज आपके पास
नहीं नहीं,
चैलेंज करिए कोर्ट ऑफ लॉ में
है?
देखिए
इसको।
मुझे आप कह रहे हैं एक्सपर्ट
एक सौ
जहां तक देखिए
बिना विदाउट नॉलेज,
नहीं, नहीं, आ, आ, आप एक्सपर्ट
मैं
ऑपरेटिंग रेशियो पे आप पूरे देश को मिसगाइड कर रहे हैं,
विदाउट नॉलेज है, बैठ जाइए। जैसे
संबित जी, जहां
पूरे
राहुल गांधी है
तक
देश को गुमराह कर रहे हैं ऑपरेटिंग
वैसे ही आप हैं, जिनको
मैं
रेशियो पे।
जिनको सिंपल
मैं एक बात
इस समय ऑपरेटिंग
सिविलिटी नहीं
स्पष्ट कर दूं कि
रेशियो
है कि आपको चुप
मैंने
97.8%
रहना चाहिए, कब
मैंने रेलवे
है और आप जबरदस्ती झूठ
बोलना चाहिए और उनसे क्या
बोर्ड के
बोले जा
डिबेट करना है।
वेबसाइट पर जनवरी
रहे हैं कि ऑपरेटिंग रेशियो 91% है।
बैठ जाइए, बैठ जाइए, अब मुझे बोलने
2006
ये कौन सा
दीजिए।
जनवरी
नॉलेज है, कौन सा एक्सपर्ट हो तुम?
ये एकेडमिक डिबेट भी इस तरह
2016 तक के
बहुत
करते हैं,
रेवेन्यू के सारे
बड़े एक्सपर्ट हो गए।
चिल्ला
फिगर्स का अध्ययन
झूठ बोलना
चोट करके।
किया है।
ये रेलवे बोर्ड की वेबसाइट पर
एक्सपर्ट होना होता है।
अब मैं बात कर
मैं
है
लूं,
भारतीय रेल के वेबसाइट की
सरेआम झूठ बोल रहे हो और अपने
संबित,
2016
आप को एक्सपर्ट बता रहे
अब मैं बात कर लूं,
जनवरी तक के सारे
हो
संबित ये आपकी
फिगर्स का
अब
और मेरे पर आरोप लगा रहे हो कि एक्सपर्ट विदाउट
वेबसाइट पर है बात।
अध्ययन किया है।
संबित आपकी वेबसाइट पर ये बात है, एक्सपर्ट वहीं से कोट करके आपको बता रहे हैं,
नॉलेज है। बहुत ज्यादा नॉलेज है आपके पास, सीधे से सुबह से
उसी उसी
अपनी
शाम तक
नंबर को
तरफ से मनगढ़ंत कोई बात
झूठ बोलते हो तुम,
उसी नंबर के
नहीं है।
अब हो
बेसिस पर मैंने ऑपरेटिंग
और झूठ बोलने वाले लोग
गया, हो गया, मैं
रेशियो का
विशेषज्ञ और एक्सपर्ट बन
बोल सकता हूं,
कैलकुलेशन किया है।
जाते हैं।
हो सकता है, अब बोल सकता हूं मैं।
मैं आपको सही इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, मैं आपको
संजय जी
ना ना,
मौका दे रहा हूं कि आप अपनी
बता रहे हैं
आप चुप हो जाए, आप तो आप
गलती सुधार करिए,
ना, संजय जी जी बता रहे, रुकिए तो
शांत होकर बैठ जाइए,
जो गलत फिगर
सही।
यहाँ
संजय
दे रहे हैं उसको वापस
चिल्ला चोट
जी बता रहे,
लीजिए
मत करिए, शांत होकर बैठ जाइए,
एक्सपर्ट भी यही बोल रहे हैं,
और मेरे ऊपर कमेंट करते हैं कि राहुल गांधी की तरह ये
चुप होकर बैठ जाइए आप,
जवाब देने दीजिए
एक्सपर्ट
आप चुप होकर बैठ
ना।
विदाउट नॉलेज है।
जाइए, चुप होकर बैठ जाइए,
ऐसी बदतमीजी बंद करिए।
ठीक है, ठीक है, रुकिए।
चुप होकर बैठ जाइए, आप
आप सत्तारूढ़ दल के
अग्निहोत्री जी,
चुप होकर बैठ जाइए।
प्रवक्ता हैं,
आप ये बताइए, इस पूरे
नहीं, आप
सही ढंग से जानकारी दिया
बजट को आप कैसे देखते हैं?
चुप होकर बैठ
करिए,
आपको लग रहा है
जाइए, आपको बोलने का
झूठ बोलने की
कि फायदा हुआ इस पूरी
मौका मिलता है, आप बोलते हैं, आप
आदत बंद करिए।
डिस्कशन की तो ठीक है, कहीं ना कहीं सियासीकरण भी हो रहा है, लेकिन सीधे तौर पर आप ये बताइए कि क्या
दूसरों को बोलने नहीं देते हैं, आप चुप होकर बैठ जाइए, मैं उत्तर देता हूं।
संबित पात्रा, आइंदा झूठ मत बोला करो और फालतू
वाकई जनता संतुष्ट है और हम जो कहते हैं कि हम रेलवे की
अरे बैठ
के
दशा और दिशा
जाइए ना,
कमेंट मत किया करो।
सुधारेंगे, क्या सुधरेगी?
काहे चिल्लाते रहते हैं,
जब आते हो टेलीविजन
अवश्य सुधरेगी,
बैठ जाइए, बैठ जाइए।
पे सही इंफॉर्मेशन दिया करो।
अवश्य सुधरेगी।
मैं रिक्वेस्ट करूंगी संबित पात्रा और संजय जी को, प्लीज प्लीज रुकिए, अग्निहोत्री जी कुछ बोल रहे हैं।
नहीं नवजोत, ये ये नवजोत नवजोत जी, नवजोत
संबित,
नहीं नहीं, संबित पात्रा
जी, ये उचित बात नहीं है।
दोनों मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो आप।
आप सरकार के व्यू को जानना नहीं चाहती हैं, आप
सुनने के लिए हम टीवी पे नहीं आते।
नहीं, ऐसा नहीं है, मैं
यहाँ एजेंडे के
एक तो
आप मेरे लिए
अंतर्गत
गलत
आप दोनों इंपॉर्टेंट हो,
नहीं नहीं, ये आप सर,
इंफॉर्मेशन देंगे, झूठ
मेरे लिए मेरा तीसरा गेस्ट भी
सरकार
बोलेंगे,
इंपॉर्टेंट
के व्यू को
फर्जी आंकड़े
है जो यहाँ इंतजार
यहाँ रखने नहीं दे रही
देंगे।
कर रहा है पिछले पंद्रह
हैं। जब मैं
जब मैं उसको चेक
मिनट से।
सरकारी डॉक्यूमेंट
करूंगा, गलत बताऊंगा
आप रुकिए अग्निहोत्री जी।
से विषय को रख रहा हूं,
तो हमारे ऊपर आरोप लगाएंगे
ऐसा है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हमारे समझ में करी गई है कि तमाम जो प्रोजेक्ट सैंक्शन थे उसमें तमाम बहुत थिनली पैसा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता था, उसको इस तरह से संयोजित किया गया है कि जो प्रोजेक्ट से पैसा जनरेट होगा, काम करने के बाद उसमें से रिटर्न आएगा, इसमें ही रेलवे का पैसा लगाया जा रहा है।
आप यहाँ हमें बोलने नहीं दे रही हैं, ये बिल्कुल उचित नहीं है। आप आप अपने व्यूअर्स को दिग्भ्रमित कर रही हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। नहीं नहीं नवजोत, I object.
और जो स्टेट गवर्नमेंट जो समझती है उनका कोई फ़ायदा होगा किसी प्रोजेक्ट से, उसमें स्टेट गवर्नमेंट के संग जेवी बना के पैसा लगाया जा रहा है। तो स्टेट के जो फ़ायदे हैं वो अलग किस्म के होते हैं और गवर्नमेंट ऑफ india के फ़ायदे अलग किस्म के होते हैं।
हम्म
और स्टेट गवर्नमेंट इसलिए पैसा लगा रही है कि उन प्रोजेक्ट के होने से उनकी अपनी इनकम बढ़ेगी, क्योंकि कोई भी रेल प्रोजेक्ट से उस क्षेत्र का डेवलपमेंट होता है।
हम्म जी, तो ओवरऑल आप इस बजट को किस तरीके से देखते हैं, जिस तरीके से मिशन टू ट्वेंटी ट्वेंटी दिखा रहा है कि तब रेल की दशा दिशा बहुत सुधर जाएगी, आपको उम्मीद है इस बजट के बाद?
ओवरऑल ऐसा है कि अगर ये इम्प्लीमेंट करने दिया जाए जैसा कि हम लोग देखते हैं, क्योंकि आज एक आम नागरिक भी हैं हम, तो हमारी पार्लियामेंट में कुछ होता ही नहीं है, क्योंकि लड़ाई झगड़ा ही होता रहता है।
हम्म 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 हम्म
तो हमने पार्लियामेंट लड़ाई झगड़े के लिए तो बनाई नहीं थी, तो वहाँ पे कुश्ती का दंगल।
हम्म हम्म यानी अगर इसको इंप्लीमेंट किया जाए तो वाकई चीजें बदल सकती।
हम्म, हाँ।
संबित पात्रा, संबित पात्रा।
जी देखिए, पहली बात है, मैं जो डॉक्यूमेंट आपको दिखा रहा हूं, आप इसको जूम करके दिखाने में कहूंगा, ये इंडियन रेलवेज का है। 103 बजट अनाउंसमेंट्स ऑलरेडी इंप्लीमेंटेड, ये कोई मैं बना के नहीं बोल रहा हूं। अगर संजय जी के पास ऐसा कोई डाटा, संजय निरुपम जी के पास कोई डाटा है तो वो दिखाएं। दूसरी बात, जहां तक मैंने आपको ऑपरेटिव रेशियो के बारे में बात की, वो भी जूम करके दिखाया जाए। ये इंडियन रेलवे ने खुद रिलीज किया है, ये कंपैरेटिव चार्ट है, ये आप देखें, ये कोई मैं बना के घर में नहीं बोल रहा हूं। स्वाभाविक रूप से कुछ लोग जो बड़े फ्रस्ट्रेटेड है, जिनको मैं एक्सपर्ट विदाउट नॉलेज कह रहा हूं, वो लोग उसको डिस्टॉर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं पूरा बाकायदा ये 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 आप ये डॉक्यूमेंट है जो इंडियन रेलवे का है, ये
संबित जी, ये एक्स, ये ये ये
अब
इंडियन रेलवे
एक्सट्रापोलेशन है।
मैं जरा मैं इसका जवाब दूं।
का ही मैं पूरा पढ़ रहा हूं। और मैं उस मैं दो तीन एक सेकंड रुक जाइए, मैं आप जवाब दे दीजिएगा। सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूं, देखिए आज रेलवे बजट में Railway minister ने भी कहा कि जहां 2013-14 में 4.1 किलोमीटर प्रति ईयर रेलवे ट्रैक बिछाई जाती थी, वो अब हमारे समय में और 7 किलोमीटर के लगभग आ गया है और अगले वर्ष कुछ वर्षों में 2018-19 में 11 किलोमीटर प्रति वर्ष के रफ्तार से बढ़ाया जाएगा।
टेन सेकेंड संबित, वक्त की कमी है। जी
तो जैसे हम हाईवे में भी बढ़ा बढ़ रहे हैं, आगे काम कर रहे
जी चलिए संबित,
जरा अब मुझे जवाब देने दीजिए।
हैं, रेलवेज में भी हम वैसे ही काम कर रहे हैं।
संबित संबित संबित, बहुत शुक्रिया। संजय जी, संजय जी आप भी रहिए हमारे साथ, संबित भी रहेंगे। इसके बाद हम एक और डिस्कशन करेंगे, लेकिन हमारे दोनों एक्सपर्ट्स को मैं शुक्रिया कहना चाहूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका यहाँ आने के लिए। तो कुल मिलाकर बजट पेश हो गया, रेल बजट, लेकिन क्या दिशा और दशा सुधरेगी, इस पर भी रहेगी हमारी नजर। और इसके बाद आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला तो जारी है। विपक्ष का यही कहना है कि ये बजट कुछ खास नहीं है, पुरानी चीजों को रिपीट किया गया है, जबकि सत्ता पक्ष सीधे तौर पर यह कह रहा है कि नहीं, ये जनता के लिए बजट है।